सोशल मीडिया पर एक वीडियो वाइरल हो रही है जिसमें देखा जा सकता है कि 38 सेकंड के अंदर हाती ने पूरा का पूरा पेड नीचे जमीन पर गिरा दिया ये वीडियो आई एफस आफिसर शुशान्त नंदा ने अपने ट्विटर हैंडल पर शेयर किया है इस वीडियो से आपको आज पता चल जाएगा कि आखिर एक हाती कितना ताकतवर होता है कि आखिर एक हाती में कितना जोर होता है ये वीडियो महज 38 सेकंड का है इतने कम समय में हाती ने इतना जोर लगाया कि पूरा का पूरा पेड़ी जमीन पर गिरा दिया जिस तरह से ये हाती जोर लगा कर इस पेड़ को गिराने की कोशिश कर रहा है उसे देख कर लगता है कि ये कोई आम हाती तो नहीं है इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि हाथी काफी जोर लगाता है और एक पेड को गिरा देता है ये सब वो काफी कम टाइम में कर देता है बता दे कि ये एफ्रिकन हाथी है इस वीडियो को आई एफस अफसर ने अपने टुटर हैंडल पर शेयर करते हुए कैप्शन में लिखा Strength of African Bull इस वीडियो को टुटर यूजर देखकर हैरत में है कि आखिर हाथी में इतना जोर कैसे हो सकता है इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि हाथी की जहां तक सून्द नहीं पहुचती वो वहां के पत्ते भी खाना चाहता है इसलिए वो पेड को गिरा रहा है ताकि आसानी से वो पत्ते खा सके इस वीडियो पर लोग अलग-अलग तरह की प्रतिक्रिया दे रहे हैं इस वीडियो पर 600 से जादा लाइक्स भी आ चुके हैं और साथ ही अगर रीट्विट की बात की जाए तो 70 से जादा लोग इस वीडियो पर रीट्विट भी कर चुके हैं एक यूजर ने इस वीडियो पर कमेंट कर बोला बहुत शक्तिशाली लेकिन विनाशकारी भी वे बड़े जंगल को आसानी से नश्ट कर सकते हैं तो वहीं एक और यूजर ने कमेंट कर कहा कई लोग पूछ रहे हैं कि हाती पेड को क्यों काट रहा है बैल हाती पत्तियों और चाल के लिए उपरी शाकाव तक पहुचने की कोशिश कर रहा है जो उसकी सून्ड से परे हैं इसलिए उसके लिए पूरे पेड को नीचे लाना और फिर पत्ते खाना असान है इसके अलावा कई लोग अब तक इस वीडियो पर कमेंट कर चुके हैं और हाती के इस 38 सेकिंड की वीडियो देखकर काफी हैरान है साथी लोग इस वीडियो को अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर खूप शेयर कर रहे हैं जिस सरह से इस हाती ने इतने बड़े पेड़ को महस 38 सेकिंड में गिरा दिया उसे देखकर कोई भी इंसान चौक चाए ऐसी ही अपडेट्स जानने के लिए हमारे आम आदमी पेश को फॉलो करें और साथी इस वीडियो को भी जादा से जादा लाइक करें झाल झाल